असलाम अलेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope you all are fine हम अपने चैप्टर्स जो हैं 1, 2, 13 कर चुके हैं तो जो हमारा नेक्स लेसन आएगा वो एत्रिय दिनों में होगा तो वो कंड़क नहीं हो सकेगा हम फिर नेक्स वीक अपना ग्रामर लेसन कर सकेंगे तब तक के लिए आप लोगों के पास बहुत टाइम है तो आप लोगों ने क्या करना है कि यूनिट 1, 2, 13 जितने हम लोग कर चुके हैं गैरंट्स, सॉरी, आर्टिकल्स तक 14 तक चैप्टर 1, 2, 14 आप लोगों ने सब चैप्टर्स के चैप्टर नंबर वण लिखना है उसकी डेफिनेशन लिखनी है एक्जाम्पल्स लिखनी है अपनी नोट्बुक्स पे ठीक, आपने चैप्टर नंबर वण लिखा उपर चैप्टर नंबर वण के हेडिंग दी unit 1 पूरा नाम लिखा unit 1 का आगे आपने definition की heading दी countable nouns की आगे उसकी definition लिखी उसकी कुछ examples लिखी इसी तरह आगे आपके हैं singular countable nouns उनका definition लिखी उनकी examples लिखी फिर uncountable nouns की definition और examples आप two to three examples लिख ले enough होगा three would be good आप three examples लिख लो enough होगा आपने इसी तरह आपका अगर chapter number one जो है अच्छे तरीके से सफाई से आप लोगोंने करना है तो आपका एक page cover हो जाएगा उसके बाद आप लोगोंने move करना है chapter number two पे और chapter number two के आप लोगोंने इसी तरह unit number two की heading देनी है next line में आपने unit number two का नाम लिखना है फिर आप लोगोंने heading देनी है singular noun क्या है उसकी definition लिखके आगे two to three examples फिर plural noun की definition लिखके उसकी examples ये आप लोग नहीं लिखोगे इसी तरह one to fourteen आप लोगोंने सारे chapters करने है अगर आपके page पे जगा बच जाती है तो आप लोग एक line चोड़ें ending line ड्रॉ करें दर्म्यान में scale से फिर chapter number two की heading दे दे जब chapter two खतम हो जाए उसकी definitions और examples फिर आप ending line ड्रॉ करें पर chapter three लिखें इसी तरह आप लोग ending line ड्रॉ करके भी लिख सकते हैं आप एक page पे एक लिखेंगे तो that would be preferable क्योंकि अच्छे सफाई से आप लोगों का काम होज़ेगा और neat लगेगा और आप लोग यह चीज़े बुक से देख सकते हैं इसलिए आप लोगों को लिखने की जुरूरत नहीं है आप लोगों ने सिर्फ definitions और examples लिखनी है unit 1 बड़ा है उसके नीचे दूसरा chapter ना शुरू करें next page पर जब दूसरा लिखेंगे तो unit 2 चूटा है आप इसके नीचे से third शुरू कर सकते हैं आप लोगों ने इसी तरह सब जिनकी आगे further definitions हैं वह भी लिखनी है जिनकी नहीं है it's okay जिससे कुछ की examples है आप लोगों ने वह examples भी लिखनी है जिनकी types है demonstrative और इस तरह की quantifiers की या किसी भी चीज़ की वह आप लोगों ने types की भी definitions लिखनी हैं जो आपकी book में provided है chapter number one to fourteen आप लोगों का homework होगा आप लोगों ने करना है chapter number three में सरफ common noun की definition फिर proper noun की definition common noun की definition के बाद उसकी कुछ examples proper noun की definition के बाद उसकी कुछ examples फिर आपने moving towards chapter number four ending line draw करके three के नीचे chapter number four पे collective nouns की definition देनी है उसके नीचे उसकी four to five आप examples लिख लो सही फिर examples आपकी किस तरह से होंगी जो आपकी line के नीचे आप लोगोंने underline करना है आपने फिर example यह line लिखी example में number one और नीचे army को underline कर दिया इस तरह से आपकी examples होंगी examples words में नहीं होंगी इसी तरह personal pronouns आगे इसकी definition आगे पहले यूनिट का नाम नंबर नाम फिर definition उसके बाद आप लोगोंने examples लिखी फिर आप लोगोंने यह table आप बना सकते हो अच्छे बात है आप लोगों के लिए help होगी table आप लोगोंने बनाना है unit number five का फिर आप लोगोंने लिखने है unit number six reflexive pronouns reflexive pronouns की जो हैं आपको definitions दी हुई है reflexive pronoun की definition लिखके उसके examples लिखनी है two to three examples table बनाना है फिर आपने लिखना है जी यह आपका पूरा एक पेश पर आ जाएगा इसलिए आप लोगों के इसके नीज अंडिंग लाइन ट्रॉग करके बिल्कुल भी गचोले वाला काम नहीं करना फिर unit number seven unit number seven के अपने definition लिखनी है unit number नाम definition examples two to three एंडिंग लाइन next page unit number eight relative pronounce की भी इसी तरह से जार है आपका पूरा का पूरा definition definition है और two to three examples जाएंगी ठीक two to three examples यहां से आप लोग पिक कर सकते हैं तो इसी तरह से आप यह लिखेंगे एक line चोड़ेंगे यह लिए example लिखेंगे फिर एक लाइन चोड़ेंगे फिर यह example तो आपका page cover हो जाएगा फिर unit number nine unit number nine में आप लोगों ने interrogative pronouns की definition लिखनी है और जो यह मैंने आप लोगों को sketch बनवाया था आपकी books पर provided भी होगा नहीं है तो आप अभी screenshot लगे लिख लें यह भी लिखना है पहले definition पहले तो number number definition आएंगी examples आएंगी और यह sketch आप लोगों ने तरह मिड में फिर end में ड्रॉख करना है moving towards unit number 10 unit number 10 में आप लोगों के रेगुलर और रेगुलर वर्ब्स है रेगुलर वर्ब के आप लोग लिखेंगे definition और सिर्फ two to three examples जो आप इसी तरह से तीन वो बना के blocks लिखेंगे three examples फिर आप लिखेंगे some regular verbs with y फिर उसकी two to three examples फिर verbs with जिसमें हम double the letter कर देते हैं इसी तरह आपने फर्स यह हो गया इसकी two to three examples second यह हो गया इसकी two to three इन दोन यह लिखने के बाद आपने almost two lines चोड़नी है ताकि आप लोगों का काम mess up न लगे फिर यह लिखना इसकी three examples के बाद आपने two lines चोड़नी है फिर regular verbs की जिसमें we double the words उसकी three examples फिर two lines चोड़के आप लोगों ने next उसी तरह इसकी irregular verbs की definition और उसकी three examples और लास्ट में आपका irregular word जो take same form उसकी three examples इसी तरह यह आपका two pages almost cover हो जाएंगे इस पर neatly काम करना है किसी ने गंदा काम नहीं करना chapter number 11 मैंने आप लोगों को extended definitions कराई थी transitive or intransitive की आपने extended definitions ही करनी है आप लोग पहली definition लिखोगे आगे उसकी examples two examples would be enough two or three फिर आगे second intransitive उसकी two to three examples would be enough extended definition जो मैंने आपको लिखवाई में वो करनी है unit number 12 में इसी तरह से unit का number फिर unit का पूरा नाम फिर आपने participants होते क्या है फिर present participants क्या है और फिर past participants क्या है present participants की पूरी definition और उसकी two examples two to three फिर past participants पूरा और उसकी two to three examples यह भी आपका पूरा page cover हो जाएगा moving to unit number 13 unit number 13 है हमारा guarantee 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 में भी आपने एक standard definition करनी है पूरी definition और उसकी two to three examples articles यूनित number 14 में number उसका नाम chapter का पिर आप लोगोंने definition लिखनी है examples लिखनी है फिर and का use लिखना है फिर उसकी examples लिखनी है इसी तरह आपने the का use लिखना है उसकी examples लिखनी है two examples would be enough इसदर भी आप लोगोंने यह line लिखके उसकी दो examples इसी तरह no article में आप लोगोंने कब no article यूज होगा आपने लिखना है और कुछ पच्छों ने country के names के साथ भी the use किया वा था that was so inappropriate no article लिखके आपने यह definition लिखके इसकी two to three examples लिख देनी है neatly काम करें आपके सारे one to fifteen जो है cover होने चाहिए आगे जो आप 14 cover होना चाहिए 15 और 16 जो आपकी है वो आप लोगों के इंचाहला next जब आप लोगों के school खूलेंगे 15 और 16 आपके tenses हैं तो वो आपको face to face class में ही करवाया जाएंगे तो kindly आप लोग यहां से तक cover कर लें अपनी note books one to fourteen आप लोगों की note books cover होनी चाहिए neatly एक पेच पे एक ही chapter अगर आप लिखें unit तो ज़्यादा appropriate होगा और उसके आगे से हम अपनी creative writing applications और letter स्टाउट करेंगे आपके सारे के सारा grammar के जो lessons है वो एक जगा आने चाहिए one to fourteen kindly complete your notebooks take care of yourselves meet you in the next meeting after Eid inshallah Allah Hafiz